विषय गणित कक्षा दस, वास्तविक संख्या, चैप्टर नंबर एक। तो पिछले वीडियो में हमने आपको पढ़ाया था प्राकृत संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ, पूर्णांक संख्याएँ। उसी क्रम में आगे चलते हैं, ये हैं परिमेय संख्याएँ। परिमेय संख्याएँ क्या होती हैं? वे संख्याएँ जिन्हें हम पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, परिमेय संख्याएँ कहलाती हैं। ये केवल परिभाषा से स्पष्ट नहीं होता, इसके लिए हमें कुछ नियम है। जैसे सभी प्राकृत पूर्ण पूर्णांक संख्याएँ परिमेय होती हैं। शांत दशमलव निरूपण एवं अशांत आवृत्ति दशमलव निरूपण संख्याएँ परिमेय संख्याएँ होती हैं। थोड़ा शांत दशमलव निरूपण क्या होता है? <clears throat> किसी भी संख्या में भाग देने पर दशमलव के पहले या दशमलव के बाद एक, दो, तीन या कुछ अंकों तक शेषफल शून्य हो जाए तो वह शांत दशमलव निरूपण होता है। जैसे ये लिखा है पाँच बटे दो, दो का भाग दिया दो दूनी चार, एक बची दशमलव जीरो बढ़ाएँगे दस, दो पंचे दस। अशांत आवृत्ति क्या होता है? जैसे हमने तीन का भाग दिया सात में, तीन दूनी छः, एक बची दस हो गए, तीन त्रिक नौ फिर एक बची, तीन त्रिक नौ फिर एक बची, तीन त्रिक नौ, इस प्रकार से शेषफल शून्य नहीं होगा, लेकिन दशमलव के बाद वही अंक बार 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 आएगा, तो इसे अपन दो पॉइंट तीन पे बार भी लिख सकते हैं। तो इन संख्याओं को हम अशांत आवृत्ति कहते हैं। ऐसी संख्या जिनका निश्चित वर्गमूल होता है, जैसे रूट एक का एक, चार का दो, नौ का तीन, सोलह का चार, रूट पच्चीस का पाँच, रूट छत्तीस का छः, ये सब परिमेय होती हैं इस प्रकार की। अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं? वे संख्याएं जिन्हें हम पी बटे क्यू के रूप में व्यक्त नहीं कर सकते, अपरिमेय संख्याएं कहलाती हैं। सभी अभाज्य संख्याओं के वर्गमूल एवं वे संख्याएं जिनके वर्गमूल निश्चित नहीं होते, जैसे रूट दो, रूट तीन, रूट पाँच, रूट छः, रूट सात, रूट आठ, रूट दस। देखो ऊपर हमने लिया था रूट चार जिसका वर्गमूल दो होता है, रूट नौ लिया जिसका तीन होता है। इसमें हमने ना रूट चार नहीं लिया, रूट नौ नहीं लिया, क्योंकि उनके निश्चित वर्गमूल होते हैं तो परिमेय होती हैं, लेकिन जिनके निश्चित वर्गमूल नहीं होते वो अपरिमेय होती हैं। पाई एक अपरिमेय है जबकि बाईस बटे सात एक परिमेय है। <clears throat> ये सब अशांत अनावृत्ति संख्या, जैसे इसमें देखो जीरो पॉइंट एक जीरो एक जीरो जीरो एक आ तो रहा है, लेकिन पहले एक जीरो फिर दो जीरो फिर तीन जीरो फिर चार जीरो और डॉट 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 लगी होगी। इसमें देखते हैं जीरो पॉइंट दो छः तीन पाँच छः सात दो आठ जीरो जीरो पाँच छः, इस प्रकार की संख्याएँ डॉट डॉट लगी और निश्चित क्रम में ना हो। ऊपर जैसे हमने परिमेय में देखा था, यहाँ देखो जीरो पॉइंट दो एक दो एक दो एक, वही अंक बार बार निश्चित क्रम में आ रहा है, लेकिन इसमें अपरिमेय में देखो नहीं आ रहा है।
तो इस प्रकार की संख्याओं को हम अपरिमेय संख्याएँ कहेंगे। मुझे आशा है कि आप लोगों के समझ में ठीक से आ गया होगा। और इस वीडियो में इतना ही, फिर आगे वीडियो में देखेंगे इसके आगे।